स्टूडेंट्स, आप लोग कैसे हैं? काफ़ी दिन हो गए हमारे पिछले लेक्चर को डाले हुए। अब आज मैं जो Set Theory पढ़ा रहा था उसके कंटिन्यूएशन में सेकेंड लेक्चर जो बाकी था वो डाल रहा हूँ। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे subsets। इससे पहले तक का सारा चीज़ हम लोगों ने पढ़ लिया था। तो सबसेट को समझने के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मान लीजिए ए हमारा है set of students in class five of a particular school, ठीक है, किसी स्कूल का, और बी जो है उसी स्कूल का सेट ऑफ स्टूडेंट्स। ए क्या है? Set of student in class five, और बी क्या है? Set of students in that school. तो ए क्या होगा? A is a subset of B, A is a subset of B. इसी ढंग से आप और भी एग्जाम्पल्स ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक्स जो है वो है set of engineers, set of engineers in a city X, और वाई जो है वो है set of professionals in city X, professionals in city X. अब देखिए एक्स क्या होगा? वाई का सबसेट होगा। क्यों? क्योंकि वाई में सेट ऑफ प्रोफेशनल्स में इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, लॉयर्स सब कुछ हो सकते हैं और उसी में कहीं ना कहीं ये सेट एक्स लाई कर रहा होगा। Therefore X is a subset of Y. तो यही यहाँ लिखा है कि A is a subset of B. A B का सबसेट होगा कब? If A belongs to A. A क्या है? स्मॉल ए। हम लोग पढ़े थे ना कि स्मॉल से हम लोग एलिमेंट को डिनोट करते हैं, यानी ए का एलिमेंट है ए, तो ए जो है वो सेट ए में लाई करता है और जो स्मॉल ए है वो हमारा बी में भी लाई करे, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि ए जो है वो सबसेट है बी का। अब इसको एक न्यूमेरिकल एग्जांपल से समझते हैं। जैसे मान लीजिए सेट ए है वन कॉमा टू और सेट बी है वन कॉमा टू कॉमा थ्री। अब देखिए यहाँ पे ए के स्मॉल ए क्या हुआ, मान लीजिए स्मॉल ए चूज करते हैं तो एक एलिमेंट हो गया ए का, या फिर स्मॉल बी ये एलिमेंट हो गया। ये दोनों जो एलिमेंट है ये आपका कहाँ लाई कर रहा है? बी में लाई कर रहा है। That means A is a subset of B, ठीक है, A is a subset of B. अब हम लोग आगे चलते हैं सबसेट के बाद। ऐसा भी तो हो सकता है कि इफ, एक केस लेते हैं, if every element of set A is in B, यानी सेट ए का सारा एलिमेंट बी में हो और बी का सारा एलिमेंट ए में हो। यानी हम लोग ऐसा मानते हैं कि वन कॉमा टू जहाँ लिखा था वहाँ लिख लेते हैं one comma two comma three. तो अब देखिए यहाँ क्या हो रहा है, ए का सारा एलिमेंट बी में और बी का सारा एलिमेंट ए में। That means ऐसे केस में हम लोग क्या बोल सकते हैं, ऐसे केस में हम लोग बोल सकते हैं कि A is equal to B. यानी इस केस में लिख सकते हैं कि A is a subset of B and B is a subset of A, then A is equal to B. ये जो इंप्लाई करेगा वो करेगा कि A is equal to B. या फिर यहाँ हम लोग एक और चीज लिख सकते हैं बेटर मैथमेटिकली मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन के लिए कि A is a subset of B and B is a subset of A if and only if, if and only if. इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं डबल एरो से। तो ए बी का सबसेट और बी साइमल्टेनियसली ए का सबसेट तभी होगा जब A is equal to B होगा। तो ये एक पॉइंट हो गया। अब जैसे देखिए कुछ एग्जाम्पल्स और भी है हमारे पास, जैसा set Q of rational numbers. Q क्या है? सेट है रैशनल नंबर्स का, सेट ऑफ रैशनल नंबर्स। तो सेट ऑफ रैशनल नंबर्स किसका सबसेट होगा? सेट ऑफ रैशनल नंबर्स को हम लोग लिख सकते हैं set of subset of real numbers, subset of real numbers लिख सकते हैं, यानी सबसेट ऑफ रियल नंबर्स। तो ऐसा हम लोग लिख सकते हैं कि Q is a subset of R. Similarly आप लिख सकते हैं N is a subset of R. Natural number भी क्या है? सबसेट है आर का। Z क्या है? इंटीजर भी क्या है? सबसेट है आर का। ठीक है, टी जो सेट ऑफ इरेशनल्स है वो भी क्या है? सबसेट है आर का। ओके, सारा जो नंबर सिस्टम्स है, rational numbers, integers, natural numbers, irrational numbers, ये सब क्या है आपका? सबसेट है रियल नंबर्स का। इसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट टॉपिक है वो देखते हैं थोड़ा intervals के बारे में। जो ब्रैकेट्स का कॉन्सेप्ट है ये मैथमेटिक्स में काफ़ी यूज होता है बहुत जगह। सबसे पहले अगर हम लोग ऐसा लिखते हैं, मान लीजिए ए कॉमा बी, कहीं पे इस टाइप का ब्रैकेट है और लिखा हुआ है ए कॉमा बी, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है, इसको हम लोग बोलते हैं ओपन इंटरवल। इसको क्या बोलते हैं? Open interval, open interval. और इसका मतलब है कि वो सारा वैल्यू, वो सारा वैल्यू जो ए और बी के बीच में लाई करे, excluding A and excluding B. यानी अगर हम लोग नंबर लाइन का बात करें, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, तो सारा वैल्यू जो इसके बीच में लाई करे, एक्सक्लूडिंग ये दोनों पॉइंट, ये दोनों पॉइंट हम लोग को नहीं लेना है। ठीक है, ये हो गया ओपन इंटरवल। तो ओपन इंटरवल को अगर हम लोग सेट फॉर्म में लिखें, मान लेते हैं कि इसके बीच के नंबर्स के सेट को हम वाई से डिनोट करते हैं, तो कैसे लिख सकते हैं इसको? रिप्रेजेंट कर सकते हैं ना रोस्टर फॉर्म में, y ए ऐसा है ना, इस ढंग से हम लोग इसको लिख सकते हैं। तो ये हो गया y, एक सेट हो गया नंबर्स का जो a और b में लाई कर रहा है, और y is greater than a and less than b। अगर यहीं पे ब्रैकेट इस टाइप का होता ए बी, तो इसको बोलते क्लोज्ड इंटरवल, इसको बोलते क्लोज्ड इंटरवल, क्लोज्ड इंटरवल। और इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है कि वो सारा वैल्यूज जो ए और बी के बीच लाई करे, इंक्लूडिंग ए एंड बी, सारा वैल्यूज जो ए एंड बी के बीच लाई करे इंक्लूडिंग ए एंड बी, जैसे यहाँ पे ए भी होगा और बी भी होगा और बीच का सारा वैल्यूज भी होगा। तो यहाँ पे मान लीजिए कि इस सेट जो ए और बी के बीच का जो सेट है नंबर्स का, उसको जेड लिखते हैं, जेड नहीं लिखेंगे क्योंकि जेड तो इंटीजर्स का सेट है। मान लीजिए एम लिखते हैं, तो यहाँ लिख सकते हैं कि एम, दोनों में अंतर क्या है, बस इक्वालिटी का साइन आ गया यहाँ पे, y is greater than equal to a, y is less than equal to b। तो ये आपका हो गया क्लोज, क्लोज्ड इंटरवल। देखिए ये सब काफ़ी ज़रूरी है, आगे आप इन इक्वेशंस पढ़ेंगे या फिर, अ, इक्वेशंस को सॉल्व करने वक्त, इनइक्वालिटीज़ को सॉल्व करने वक्त जब हम लोग सॉल्यूशन सेट रिप्रेजेंट करते हैं तो वहाँ पे ये इन सब चीज़ों का यूज़ होता है। अब ये दोनों समझने के बाद ये तो क्लियर है कि मान लीजिए अगर मैं ऐसा लिखता हूँ फोर कॉमा सिक्स, तो इसका क्या मतलब होगा? इसका मतलब ये सेमी क्लोज्ड इंटरवल है, फोर पे क्लोज्ड है और यहाँ पे क्लोज नहीं है, यानी फोर हमारा इंटरवल का पार्ट होगा और सिक्स नहीं होगा। तो ये जो सेट रिप्रेजेंट कर रहा है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? फोर को, फाइव को और सिक्स, लेकिन सिक्स इसमें नहीं है, सिक्स से पहले का सारा वैल्यूज है, फोर इंक्लूडेड है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्लोज इंटरवल वाला ब्रैकेट लगा हुआ है। तो इसका मतलब हो गया इसमें जो वैल्यूज आएगा सेट में वो आएगा फोर, फाइव और सिक्स से जस्ट पहले तक का जितना वैल्यूज है वो, ठीक है। तो ये वाला सेट, यानी इसको हम लोग ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि अगर मान लीजिए y से ही रिप्रेजेंट करता हूँ तो y, y is, यहाँ भी m होगा, यहाँ y is greater than equal to four and less than five, ठीक है। एक तरफ इक्वालिटी भी आ गया, एक तरफ इक्वालिटी नहीं है। I hope ये सब बात आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। ये इंपॉर्टेंट है लेकिन ज़्यादा ये सब आसान चीज़ है, बेसिक कॉन्सेप्ट है ये सब। अब हम लोग एक इंपॉर्टेंट टर्म देखते हैं। लेक्चर को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे क्योंकि ज़्यादा लंबा होने पे सारे स्टूडेंट लोग उतने, उतना पेशेंस नहीं बना पाते हैं पूरे वीडियो को देखने का। तो एक और चीज़ देखते हैं जिस जो इंपॉर्टेंट है, जिसको बोलते हैं पावर सेट। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, powerset. अब powerset का डेफिनेशन देखने से पहले हम लोग एक एग्जाम्पल की मदद से इसको समझने का कोशिश करते हैं। जैसे देखिए, मान लीजिए कि क्वेश्चन है कि वन कॉमा टू इस सेट का powerset फाइंड कीजिए। सबसे पहला एक बात कि फाई जो है यानी एम्प्टी सेट जो है वो हर सेट का सबसेट होता है, ये याद रखिएगा। Null, null set is a subset to every set, is a subset to every set, every set. तो फिर सबसे पहला इसका जो सबसेट होगा वो क्या होगा? फाई। सबसे पहला सबसेट मिला फाई। दूसरा सबसेट क्या मिलेगा? वन। उसके बाद तीसरा टू, क्योंकि ये सब क्या है, इसका एलिमेंट्स है। और ये सेट खुद भी अपना सबसेट होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। Every set is a subset to itself, ये दो पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है every set is a subset to itself, is a subset to itself, यानी हर सेट अपने आप का सबसेट होता है। ठीक है, तो इसका कितना सेट्स का, अ, टोटल हो गया? एक दो तीन चार, यानी इसका जो powerset होगा, इसका जो powerset होगा, powerset वो कैसे हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे? उसमें जो एलिमेंट्स हो गया वो क्या क्या हो गया? फाइव हो गया, वन हो गया, टू हो गया और वन कॉमा टू हो गया। ठीक है, five one two one comma two और वन टू और वन कॉमा टू। अब देखिए ये सेट मान लीजिए ए था हमारा, तो powerset को रिप्रेजेंट करते हैं पी ऑफ ए से, यानी powerset ऑफ ए। ये हमारा हो जाएगा ये पूरा चीज five one two one comma two. और देखिए इस सेट का जो एलिमेंट्स है वो सब भी खुद में एक सेट है। ठीक है, इस सेट का जो एलिमेंट्स है वो सब भी खुद में एक सेट है। दूसरा एक चीज, यहाँ दो एलिमेंट था तो number of elements powerset में कितना हुआ? चार। ऐसे ही अगर आप तीन एलिमेंट्स लेंगे, मान लीजिए ए एम बी सेट लेते हैं जहां पे तीन एलिमेंट है one comma two comma three, तो यहाँ अगर आप powerset बनाएंगे, ठीक है, यहाँ अगर आप powerset बनाएंगे पी ऑफ बी, तो उसमें कितना एलिमेंट होगा? डायरेक्टली लिख सकते हैं हम लोग, कितना होगा? एक तो होगा फाइव, दूसरा क्या होगा वन टू थ्री, ये तीनों तो होना ही होना है। उसके बाद इन दोनों का कॉम्बिनेशन यानी one comma two, two comma three three comma one, one comma two, two comma three, three comma one और finally one comma two comma three, यानी every set is a subset to itself. तो कितना एलिमेंट हो गया देखिए, one two three four five six seven eight. तो आप एक पैटर्न देख रहे हैं, दो है तो चार, तीन है तो आठ। That means अगर m हो, यानी अगर इसके अंदर m elements हो तो two to the power m, ठीक है। तो if, if set A, if set A has cardinality, cardinality मतलब number of elements, cardinality m, अगर हमारा सेट जो A है उसका कार्डिनैलिटी क्या है m, तो cardinality of, cardinality of P A यानी power set of A is equal to two to the power m होगा, ठीक। ये मैं अभी बस दो चीज करके आपको दिखाया हूँ, दो और तीन का, बाकी भी आप देख सकते हैं निकाल के। तो इसको मैथमेटिकली अगर लिखें तो n of A यानी cardinality number of elements in A is equal to m, therefore n of, n of P of A यानी number of elements in the power set of A is equal to two to the power m. ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। तो ये हो गया powerset का बात। अब हम लोग एक लास्ट पढ़ लेते हैं चीज, वो है universal set. Universal set किसको बोलते हैं universal set, ये चीज देख लेते हैं। Universal set, अच्छा powerset का हम लोगों ने डेफिनेशन नहीं देखा था। powerset का तो हम लोग कॉन्सेप्ट पढ़ लिए, powerset का डेफिनेशन क्या होगा, powerset का डेफिनेशन क्या होगा वो भी देख लेते हैं हम लोग। powerset का डेफिनेशन क्या होगा, the collection, the collection क्या देख रहे थे हम लोग कि कलेक्शन था वो सारे subsets का है ना, तो वही लिखेंगे the collection of all subsets, the collection of all, the collection of all subsets of a set A, of a set A, the collection of all subsets of a set A is called, is called the power set of, the power set of A, ठीक है, and it is denoted by PA, ये तो हम लोग जानते ही हैं, it is denoted by P comma A, P comma A नहीं पी ए। अब हम लोग बात कर रहे हैं universal set का। universal set ये अभी हम लोग को देखना है, ये लास्ट टॉपिक है universal set. तो सबसे पहले इसका डेफिनेशन लिख लेते हैं। universal set क्या होता है? Is a set which has elements of all related sets, यानी is a set, is a set which has, which has elements, elements of all related sets, all related sets, sets without repetition. ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, without, without repetition, repetition. Okay, जैसे एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए कि एक सेट है ए और इसका एलिमेंट है वन कॉमा टू कॉमा थ्री, और एक सेट है बी जिसका एलिमेंट है one comma one comma A comma B comma C. अब अगर हम लोग से universal set पूछे, universal set इन दोनों का, तो universal set जो होगा, universal set, या इसको लिख लेते हैं u is equal to क्या हो जाएगा, वन क्या है दोनों में आ रहा है तो रिपीट नहीं होना है, वन वन नहीं लिखेंगे, सिर्फ एक वन लिखेंगे दोनों की जगह पे, बाकी सब क्या है डिस्टिंक्ट है। तो टू थ्री ए बी सी, ये आपका हो गया universal set. तो स्टूडेंट्स आज का लेक्चर आप लोगों को होप कि अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, और अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे वेन डायग्राम्स, और उस साथ वो हमारा फाइनल क्लास होगा, फाइनल लेक्चर होगा Set Theory का। तो ठीक है, वीडियो देखते रहिए, लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। Okay, thank you.